दोस्तों, हर रसोई में कुछ ऐसे टिप्स होते हैं जो समय और मेहनत दोनों बचाने में मदद करती हैं और कुछ टिप्स तो बिल्कुल नहीं होती हैं जो हमारे रोज़मर्रा के काम को और भी आसान बना देती हैं। तो फ्रेंड्स, आज हम ऐसी बहुत सारी टिप्स लेके आई हूँ जो आपका समय और पैसा दोनों ही बचाएँगी। तो फ्रेंड्स, यहाँ मेरी जो पहली टिप्स है ये है चावल को लेके। जैसा फ्रेंड्स आप सभी को पता है कि हम लोग जो चावल लेके आते हैं तो ज़्यादा ही लेके आते हैं, पर कभी-कभी क्या होता है ना, उसमें कीड़े लग जाते हैं कि मतलब घुन पड़ जाते हैं। तो आप देख सक देख सकते हो कि उसमें घुन आपको दिख रहे होंगे थोड़े बहुत। फ्रेंड्स ये घुन पड़ गए हैं क्योंकि चावल एक ऐसी चीज़ है जिसे हम धूप में बिल्कुल भी नहीं सुखा सकते हैं, क्योंकि इन्हें अगर हम धूप में सुखाएँगे तो ये चावल का जो टेस्ट होता है ख़राब हो जाता है और ये खाने में बिल्कुल भी टेस्टी नहीं लगते हैं। तो ऐसा कौन सा तरीका है जिस तरीके से आसान तरीके से घरेलू तरीके से चावल से कीड़ों को हटाया जाए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो मेरा तरीका है, तो यहाँ पर हमने एक बर्तन ले लिया है। आप कोई भी बर्तन ले ले या फिर एक पेपर ले ले। तो यहाँ पर हमने लौंग ऐड की है, साथ में ही कपूर। तो कपूर ये फ्रेंड्स पूजा वाला कपूर होता है, तो इसको पाउडर कर लिया है और पाउडर करके एक प्लेट में। तो यहाँ पर देख सकते हो फ्रेंड्स, ये मेरे चावल हैं, इनमें कीड़े पड़ गए हैं। तो इस चाव चावल में ये कपूर और लौंग को रख देना है। आ, मतलब इतनी देर के लिए रखना है, एक दो घंटे के लिए फ्रेंड्स रख देना है। और ये जो ढक्कन है उसको हल्का सा खुला रखना है, मतलब पूरी तरीके से फ्रेंड्स नहीं बंद करना है।
फ्रेंड्स ये सोल्यूशन है ना, बस थोड़ी देर के लिए ही रखना है और फिर इसे हटा देना है, मतलब हमेशा के लिए नहीं रखना है। और ये बहुत ही बेस्ट तरीका है।
यहाँ पर फ्रेंड्स हो चुका था एक से दो घंटा और हम आपको अब दिखा रहे हैं कि ये बहुत ही रियल तरीका है फ्रेंड्स। ये जो मैं आपको वही चीज़ें बताती हूँ जो मैं खुद भी करती हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हो, कैमरे में शायद उतना ना दिख रहा हो, मैं आपको पास में करके दिखाती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये सारे घुन आप देख सकते हो, ये सारे घुन निकल गए हैं, अपने आप ही ये निकल जाते हैं। जो इसकी कपूर और लौंग की स्मेल होती है ना, इस स्मेल से ये जितने भी कीड़े होते हैं अपने आप निकल जाते हैं और आपका चावल है बहुत हद तक साफ़ हो जाता है। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी ये छोटी सी टिप पसंद आई होगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो मेरी नेक्स्ट टिप है, इस तरीके के केचप को लेके, केचप का पाउच, मतलब आप जब भी खाने पीने की चीज़ें ऑर्डर करते हैं तो उसके साथ केचप अक्सर मिल जाता है। तो ये केचप ना कभी यूज़ नहीं होता है, इधर उधर हम लोग फेंक ही देते हैं। तो आप नेक्स्ट टाइम से इसे फेंकिएगा नहीं बिल्कुल भी। तो आपको यूज़ कहाँ करना है, जैसे सिंक का टैप, वॉश बेसिन का टैप ना काफ़ी पानी से ये ज़्यादा ही गंदा हो जाता है और इस पर ये पानी के दाग धब्बे लग जाते हैं। तो इसे क्लीन करना और चमकाना बहुत बड़ा काम होता है। तो आप इस तरह केचप का पाउच ले लीजिए और जितना भी केचप है उसे इस तरह आप लगा दीजिए हाथों से
और लगाने के बाद इसे आप दो मिनट के लिए फ्रेंड छोड़ देना है। ना ही आपको स्क्रब करना है, ना कुछ करना है, बस आप देखेंगे, देखिए हमने सिर्फ उंगली से ही रब किया, आप देख सकते हो इसका टैप कितना ही शाइन करने लगता है। और ये बहुत ही अच्छा तरीका है, इससे कोई भी नुकसान नहीं है और बहुत अच्छे से ये क्लीन कर देता है। तो है ना फ्रेंड्स, आपके बहुत सारे इस तरह पैसे बच जाएंगे, क्योंकि हमें इस तरह चीज़ें साफ़ करने के लिए बाज़ार से बहुत सारी चीज़ें ख़रीदनी पड़ती हैं। तो इस तरह आप देख सकते हो, देखो फ्रेंड्स बिल्कुल नए की तरह ये चमक गया है ना। तो आप भी इसी तरह अपना वॉश बेसिन का, अपना सिंक का टैप को चमका सकते हो। तो उम्मीद करती हूँ कि फ्रेंड्स आपको मेरी ये टिप भी पसंद आई होगी। तो फ्रेंड्स यहाँ आपको जो भी मेरी टिप्स अगर ज़रा से भी यूज़फुल लगे, अच्छी लगे, तो ज़रूर एक लाइक करिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स यहाँ जो मेरी नेक्स्ट टिप है इस तरीके के ऊलन कपड़े को लेके। होता है क्या ना कि जैसे सर्दियों का मौसम शुरू हो गया है, ऊलन कपड़े हम पहनते रहते हैं तो उसमें क्या रोएँ जैसे पड़ जाते हैं, तो वो बहुत ज़्यादा गंदा लगता है और उसे निकालना बहुत ज़्यादा ही टफ होता है। तो आप इस तरह से बर्तन धुलने वाला ये
स्क्रबर ले लीजिए फ्रेंड्स। इससे ना बहुत आसानी से आप जितने भी आपके पास कपड़े हैं, ऊलन कपड़े हैं, उनके जो रोए हैं बहुत आसानी से साफ़ कर सकते हैं और इससे कपड़े का भी कोई नुकसान नहीं होता है। तो फ्रेंड्स इस तरह आपको इसको लेना है और ऊपर से नीचे की तरफ मूव करना है। इस तरह आप जैसे आप वीडियो में देख पा रहे हैं ना, जिस तरह मैं कर रही हूँ, आप इस तरह आप करेंगे ना तो जितने भी कपड़े में रोएँ निकले हैं, क्योंकि रोएँ ज़्यादातर क्या साइड में ज़्यादा निकल आते हैं, तो इस तरह आप जब करेंगे फ्रेंड्स तो आपका कपड़ा पूरी तरीके से नीट एंड क्लीन हो जाएगा और रोएँ भी ख़त्म हो जाएंगे। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी ये टिप भी पसंद आई होगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मेरी जो है नेक्स्ट टिप है इस तरीके की चीनी को लेके, मतलब हम लोग जो डिब्बे में चीनी वगैरह रखते हैं ना, तो कभी-कभी आपने नोटिस किया होगा कि चीनी में बहुत ज़्यादा सीलन आ जाती है और मतलब वो चिपचिपी सी हो जाती है। जब हम उसका यूज़ करते हैं ना तो उसका टेस्ट बिल्कुल भी बेकार सा हो जाता है, मतलब वो खाने में बिल्कुल भी टेस्टी नहीं लगती है। तो जो फ्रेंड्स मैं टिप बता रही हूँ ये आप चीनी के साथ भी कर सकते हैं और अनाज के साथ भी कर सकते हैं। कहने का मतलब है दाल चावल किसी भी चीज़ के साथ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपको करना क्या है, इस तरीके का दिया ले लेना है। ये फ्रेंड्स वही दिवाली का दिया है, जला हुआ दिया, इसे हमने साफ़ कर लिया है। आपको हमने पिछले वीडियो में बताया था कि जो दिए हमारे पास बच जाते हैं उन्हें स्टोर करने का तरीका। तो फ्रेंड्स आपको बस सिंपल सा काम करना है, आपको दिया ले लेना है और उसे इस तरह चीनी में अंदर रख देना है, मतलब आपको उसे निकालना बिल्कुल भी नहीं है, इसी तरह उसमें रख के छोड़ देना है।
तो आप देखेंगे कुछ ही टाइम बाद जो भी आपका चीनी में या अनाज में मॉइस्चर आ गया है वो सारा ही ख़त्म हो जाएगा। तो उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स आपको मेरी ये टिप भी पसंद आई होगी। तो चलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट टिप की तरफ। तो नेक्स्ट टिप है फ्रेंड्स इस तरीके के दवाई को लेके। फ्रेंड्स कभी-कभी होता है कि दवाइयाँ कभी यूज़ नहीं होती हैं और रखे रखे वो एक्सपायरी हो जाती हैं, तो उनका हम यूज़ तो कर नहीं सकते हैं और हम अक्सर फेंक देते हैं। तो आपको फेंकना नहीं है, इनके बहुत सारे यूज़ हैं। तो फ्रेंड्स आपको मैं आज एक यूज़ बताती हूँ। जैसे हमारा ये सिंक का है, इसका जो ड्रेनेज होता है इसमें बहुत सारी मतलब स्मेल आती है और कभी-कभी कीड़े मकोड़े मतलब कॉकरोच वगैरह बहुत ज़्यादा निकलते हैं। तो आपको करना क्या है, जो एक्सपायरी आपको दवा है इसको ले लेना है और एक आपको डब्बा ले लेना है, कोई भी प्लास्टिक का बर्तन आप ले लीजिए। तो उसमें आपको करना क्या है, मैंने यहाँ पर करीब एक ग्लास फुल पानी मतलब गर्म पानी ऐड किया है। याद रखिएगा फ्रेंड्स, आपको गर्म पानी ही यहाँ पर ऐड करना है। तो हमारे पास जो भी एक्सपायरी दवा है इसके हम दो तीन टैबलेट डाल देंगे इसमें और इसको थोड़ी देर के लिए इसको इसी तरह छोड़ देंगे, जिससे पानी और दवा दोनों चीज़ बहुत अच्छे से मिक्स हो जाएं, क्योंकि दवाइयाँ बहुत जल्दी पानी में मिक्स हो जाती हैं और गर्म पानी में तो बहुत ही जल्दी मिक्स हो जाती हैं। तो इससे होता क्या है फ्रेंड्स, जैसे जो आ, आपका सिंक में ड्रेनेज में बहुत ज़्यादा स्मेल आने लगती है और कीड़े मकोड़े बहुत ज़्यादा आता है, तो उससे ना बहुत ही ज़्यादा गंदा लगता है। तो जब क्योंकि और दवाइयाँ क्या होती हैं, ये बैक्टीरिया को ख़त्म करती हैं, मतलब कीटाणुओं को ख़त्म करती हैं, भले ये एक्सपायरी दवा क्यों ही ना हो। तो फ्रेंड्स ये देखिए मेरा ये सॉल्यूशन दवा और पानी का सॉल्यूशन बनके तैयार हो गया है। तो यहाँ पर ये बात हमेशा याद रखिएगा कि यहाँ पर आपको गर्म पानी का ही यूज़ करना है फ्रेंड्स। तो ये देखिए दवा बहुत अच्छे से मिक्स हो गई है। अब इसे करना क्या है, जो आपका
फ्रेंड्स जो किचन का सिंक होता है उसका जो ड्रेनेज होता है, जिसमें जो खाने पीने की गंदगी,
खाने पीने की चीज़ें होती हैं, हम बर्तन वगैरह धुलते हैं और उसमें बहुत खाने पीने की चीज़ें चली जाती हैं, जिससे क्या है कीड़े मकोड़े, कॉकरोच और स्मेल बहुत ज़्यादा आने लगती है। तो आप इस तरीके का अगर सॉल्यूशन बना के उसमें डालेंगी तो जो भी बैड स्मेल है वो सारी ही ख़त्म हो जाती हैं और कीटाणु सारे आ, मर जाते हैं। तो इस तरह फ्रेंड्स आपको पानी को लेना है और इस तरह आपको बीच में ड्रेनेज में डाल देना है। इससे जो भी इस पाइप में बैड स्मेल है सारी ही ख़त्म हो जाती है। तो उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स आपको मेरी ये छोटी सी टिप भी पसंद आई होगी। तो फ्रेंड्स अगर आप आ, मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें।
तो चलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट टिप की तरफ। नेक्स्ट टिप बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है और हर लेडीज़ के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट टिप्स है, क्योंकि ये रोज़मर्रा की हमारे किचन में जो हम काम करते हैं उसमें ये हमें करना ही पड़ता है। तो ये बहुत ही ख़ास टिप होने वाली है फ्रेंड्स। तो ये क्या है फ्रेंड्स, जैसे ये हमने प्याज, टमाटर, अदरक, मिर्चा और लहसुन सारा ही छील के रख लिया है। कभी-कभी होता है फ्रेंड्स ना कि जैसे हम मसाला पीसने जा रहे हैं तो लाइट नहीं होती है, तो हमें जल्दी होती है कि हम उस चीज़ को पेस्ट कैसे बनाएं। तो ये मतलब मैं आपको टेम्परेरी सोल्यूशन बता रही हूँ, परमानेंट नहीं है। अगर आपके पास भी ऐसी दिक्कत हो जाती है कभी, तो आपको करना क्या है, एक बॉक्स ले लेना है और जो भी आपने चीज़ें काट के रखी हैं सब्जियां, उन्हें उसमें ऐड कर देना है और फिर एक ईमानदस्ता ले लेना है, इससे आपको बराबर से कूटना है। इस तरह जब आप कूटेंगे ना तो बहुत आसानी से पेस्ट बनके तैयार हो जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ मैं दूसरा सोल्यूशन भी बता रही हूँ। दूसरा है ये बेलन। बेलन आसानी से सबके घर में मिल जाता है, तो इससे भी बहुत आसानी से पेस्ट बनके तैयार हो जाता है। ये टेम्परेरी सोल्यूशन है, पर ये बहुत ही यूज़फुल तरीका है फ्रेंड्स। अगर किसी के पास मिक्सी नहीं है या फिर लाइट चली गई है, उस समय इस तरीके का यूज़ आप आसानी से कर सकते हो। तो फ्रेंड्स आप देख लीजिए कि ये पेस्ट बनके तैयार हो गया है। इसमें बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है आपका कि बहुत ज़्यादा आपको टाइम लग रहा है। तो पेस्ट यहाँ पर बनके तैयार हो गया है और इस पेस्ट का आप किसी भी तरीके की सब्जी बना सकते हो, यूज़ कर सकते हो। तो फ्रेंड्स इसे मैं आपको प्लेट में भी डाल के दिखा रही हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, तो उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरा आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने।